आपकी स्क्रीन पर एक मोहतरमा दिख रही होंगे और मुझे लगता है कि आप लोग इन्हें जानते होंगे। इन्हें आप लोगों ने कई मूवियों में भी देखा होगा। इनका नाम है alia bhatt। अभी चर्चा में क्यों बनी हुई है? क्योंकि आप सभी जानते हैं कि alia bhatt और रणबीर कपूर शादी करने जा रहे हैं, विवाह करने जा रहे हैं। और आप देखते होंगे कि हमारे देश में जब इस तरह की किसी एक्टर एक्ट्रेस के बीच आप देखिए शादी होती है तो वो काफ़ी चर्चा का विषय बन जाती है। और न्यूज़पेपर में आप देखते होंगे कि मेन जो पेज होता है उसी पर छपने लगती है। समझ रहे हैं आप लोग? तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों को दे देते हैं कि आखिर हैं कौन ये। आपकी स्क्रीन पर दिख भी रही हैं और आप देखेंगे तो आपकी स्क्रीन पर और पिक्चर दिख रही होगी। ये आप देखिए इनके पिता हैं और इनकी माता है। और आप सभी लोगों को एक और पिक दिख रही होगी, इसमें इनके रणबीर कपूर हैं। समझ रहे हैं आप लोग? तो इनके नाम की बात करें तो आ-, alia bhatt इनका नाम है और इन्हें अलो एक तरह से इनका उपनाम है, अल्लू इनका उपनाम है। और एक बात, इनका जन्म हुआ था 15 मार्च 1993 को। तो कहते हैं ना कि वो उम्र की कोई सीमा ना हो, कौन सा गाना है वो। 1982 में रणबीर कपूर का जन्म हुआ था, 1993 में रणबीर alia bhatt का जन्म हुआ। यानी कि इनकी एज में आप देखेंगे एक बड़ा अंतर है, लेकिन ये कोई मायने नहीं रखता है, फिल्मी जगत में भी नहीं रखता है और वैसे भी आजकल आप लोग देख नहीं रहे होंगे। जन्म स्थान की बात करें तो मुंबई महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ था और आप लोग मुंबई महाराष्ट्र देख भी रहे होंगे, ठीक है। और उसके बाद इनकी, इनके अगर हम लोग पिता की बात करें तो mahesh bhatt जो निर्देशक हैं, निर्माता हैं, पटकथा लेखक भी हैं। और माता की बात करें तो सोनी राज़दान अभिनेत्री और निर्देशक हैं, इनकी माता का नाम है। और विद्यालय की बात करें तो Jamnabai Narsee school college school Mumbai से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। और व्यवसाय की आप सभी जानते हैं कि अभिनेत्री हैं। इनकी अगर हम लोग कुछ महत्वपूर्ण फिल्मों की बात करें, फिल्मी सफर की बात करें तो alia bhatt ने सबसे पहले बाल कलाकार के रूप में पहला अपना डेब्यू 1999 में संघर्ष फिल्म से शुरू किया, जिसमें alia bhatt ने प्रीति जिंटा का बाल कलाकार का कैरेक्टर प्ले किया था। और बाद में alia bhatt को करण जौहर ने अपने प्रोडक्शन हाउस धर्मा प्रोडक्शन के तहत अपनी film student of the year 2012 में लॉन्च किया था इन्होंने, जिसका डायरेक्शन स्वयं करण जौहर ने किया था। और फिल्म में alia bhatt के साथ सिद्धार्थ मल्होत्रा और वरुण धवन लीड रोल में थे। स्टूडेंट ऑफ द ईयर व्यावसायिक रूप से सफल फिल्म थी, जिसके लिए आलिया को फिल्म फेयर द्वारा सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण पुरस्कार भी मिला था इन्हें, हालांकि उन्हें अवार्ड नहीं मिला था इसमें।
नामांकन की, नामांकित किया गया था, लेकिन उन्हें अवार्ड नहीं दिया गया था। फिर आप देखें दो हज़ार बारह, दो हज़ार चौदह में उन्हें हाईवे के लिए कास्ट किया गया था, हाईवे मूवी, और जिसमें उन्होंने एक अकेली किशोरी लड़की के रूप में अभिनय किया था, जो अपनी अपहरण के बाद स्टॉकहोम सिंड्रोम विकसित कर लेती है और उसे अपहरणकर्ता से प्यार हो जाता है। हालांकि फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया था, लेकिन आलिया भट्ट ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए फिल्म फेयर क्रिटिक्स अवार्ड जीता और समारोह में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन भी प्राप्त किया था। हमारे देश में आप देखिए अधिकतर बॉलीवुड मूवियाँ जो बनती हैं उसमें एक लड़का लड़की की कहानी जरूर डाली जाती है, उन दोनों में प्यार हो जाता है, ये जरूर आप लोगों ने देखा होगा। साल 2014 में उन्होंने विकास बहल की एक शॉर्ट फिल्म गोइंग होम में भी अभिनय किया था, जो महिलाओं की सुरक्षा पर आधारित थी। उसके बाद आलिया भट्ट ने रोमांटिक फिल्म टू स्टूडेंट में अभिनय किया था, जो आप देखेंगे चेतन भगत के उपन्यास two states the story of my my marriage पर आधारित थी। उसी वर्ष उन्होंने शशांक खेतान द्वारा निर्देशित romantic comedy film Humpty Sharma Khani Dulhania में अभिनय किया था और उन्होंने हम हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया में एक पंजाबी लड़की की भूमिका निभाई थी, जिसका शादी से पहले अफेयर चल रहा था। हम्पी की दुल्हनिया दोनों फिल्में टू स्टेटस और हम्प्टी शर्मा दुल्हनिया व्यावसायिक रूप से सफल रही थी। 2014 में उपलब्धियों में आलिया भट्ट को बॉलीवुड में एक सफल अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया था। 2015 में आप देखेंगे उन्होंने रोमांटिक कॉमेडी फिल्म शानदार की और जो 2015 में रिलीज हुई थी। फिल्म में शाहिद कपूर और आलिया भट्ट को अनिद्रा के रूप में दिखाया गया है और जो एक गंतव्य शादी के दौरान प्यार में पड़ जाते हैं। शानदार में ने व्यावसायिक रूप से अच्छा प्रदर्शन नहीं किया और इसके बाद उन्होंने 2016 की शुरुआत कलाकारों की टुकड़ी के नाटक कपूर एंड सन्स में सहायक भूमिका निभाई के साथ की और जो एक महत्वपूर्ण और व्यावसायिक रूप से सफल फिल्म थी। तो हर मूवी में आप देख रहे होंगे प्यार प्यार प्यार। 2016 में उन्होंने फिल्म उड़ता पंजाब में एक प्रमुख भूमिका निभाई थी। इस फिल्म में पंजाब राज्य में ड्रग्स के इस्तेमाल को दिखाया गया था। फिल्म के कारण कई विवाद भी पैदा हुए थे, उस समय काफी चर्चा में भी रही थी। उसके बाद आलिया डियर जिंदगी में अभिनेता शाहरुख खान के साथ दिखाई दी। इस फिल्म में उनके किरदार को लोगों ने काफी सराहा था। उड़ता पंजाब और डियर जिंदगी के लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए स्क्रीन अवार्ड और फिल्म अवार्ड जीता और बाद में उन्हें फिल्म फेयर में एक अतिरिक्त सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन मिला। 2017 में उन्होंने रोमांटिक कॉमेडी फिल्म बद्रीनाथ की दुल्हनिया के की थी और इसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए एक और फिल्म फेयर नामांकन मिला था। साल 2018 में वह film welcome to New York में एक कैमियो भाग में दिखाई दी। उसी वर्ष उन्होंने थ्रिलर फिल्म राजी में अभिनय किया था जिसमें उन्होंने सहमत खान के रूप में अभिनय किया था। एक कश्मीरी जासूस ने एक पाकिस्तानी सेनाधिकारी से शादी की थी और 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान सेट यह फिल्म हरिंदर सिक्का के उपन्यास कॉलिंग सहमत का एक रूपांतरण था। 2019 में आप देखेंगे आलिया भट्ट ने इटरनल सनशाइन प्रोडक्शन नाम से अपनी एक खुद की प्रोडक्शन कंपनी लॉन्च की थी, जिसका उद्देश्य ताज़ा, भरोसेमंद और गैर अनुरूपतावादी कहानियों पर एक नया लक्ष्य था। 2019 में रणवीर के साथ गली बॉय की थी इन्होंने और इसमें 2.37 बिलियन से अधिक की वैश्विक कमाई के साथ यह फिल्म आलिया भट्ट की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म के रूप में उभरी और गली बॉय ने रिकॉर्ड तेरह फिल्म फेयर पुरस्कार भी जीते थे। आलिया भट्ट को उनके करियर की तीसरी सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की ट्रॉफी से भी सम्मानित किया गया था इस समय। और 2020 में उन्होंने सड़क टू में अभिनय किया और जो उनके पिता की अपराध फिल्म सड़क उन्नीस सौ इक्यानवे की अगली कड़ी थी, जो कोविड नाइन्टीन की महामारी के कारण नाटकीय रूप से रिलीज नहीं हो सकी थी। इसके बाद डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर ये प्रदर्शित हुई थी, आई हुई थी। आलिया से विवाद भी जुड़े रहे हैं। आप देखेंगे तो आलिया भट्ट उत्तर प्रदेश स्थित सैफई गांव में समाजवादी पार्टी के द्वारा आयोजित सैफई महोत्सव में कथित रूप से शामिल हुई थी और जिसकी फिल्म जगत में कड़ी आलोचना भी की गई थी। आलोचना का कारण यह था कि उस समय मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश दंगों में आग शांत नहीं हुई थी और वह समाजवादी पार्टी के द्वारा आयोजित कार्यक्रम में भाग लेने पहुंच गई थी। उन्होंने इस कृत्य की माफी मांगते हुए कहा था कि मुझे दंगों के बारे में कुछ पता नहीं था, अगर मुझे पता होता तो मैं नहीं आती और ना ही मैं राजनीतिक रूप से किसी पार्टी के साथ संबंधित हूँ। तो उस समय भी इनकी आलोचना की गई थी और मुझे लगता है कि आपकी गलती हो तो माफ़ी मांगने में कोई बुराई नहीं है और बुराई देखिए गलती ना मानने में होती है। आप देखते हैं उसका खामियाजा बहुत लंबे समय तक आपको भुगतना पड़ता है। इसलिए अगर आपकी कहीं गलती है तुरंत माफ़ी मांग लीजिए, उसमें बड़ा छोटा होने की कोई ज़रूरत ही नहीं होती है। तो खैर यही हाल है, यही इनकी कहानी है अभी तक की। आगे क्या कहानी का सीन रहता है वो तो आप लोग न्यूज़पेपर और बाकी जो इन्हें चाहते होंगे, पसंद करते होंगे, इनके एक तरह से चाहने वाले होंगे, इनके प्रशंसक होंगे, तो वो तो एक एक जानकारी याद रखे रहते हैं, एक एक जानकारी मालूम कर, करते रहते हैं, ठीक है। और न्यूज़पेपर भी पढ़ते रहा करिएगा, उससे भी आप लोगों को देश दुनिया के बारे में मालूम चलता है, इन अभिनेता और अभिनेत्रियों के बारे में मालूम चलता रहता है। आपके मन में किसी और का नाम हो तो उस पर भी बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे।